बिछाली प्रणाली में हम जो यूज करते हैं सॉ डस्ट बेडिंग मटेरियल कहते हैं, भूसा या कुन्नी जो हम यहाँ इस्तेमाल करते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा मोटा होना चाहिए। जनरली चार इंच का होता है, लेकिन इस समय में आप इसकी मोटाई बढ़ा करके छः सात इंच तक ले जा सकते हैं और इसका रैकिंग करते रहना चाहिए। बार बार इसको जो है साफ़ सफाई करते रहना चाहिए, यहाँ किसी तरह की गंदगी ना जमा हो। इस पर ड्रॉपिंग्स गिरता है, यूरिन गिरता है तो नमी बढ़ जाएगी, तो ऐसी स्थिति में इसको सुखाने की ज़रूरत है। ये तब तक आप इस्तेमाल करें जब तक सूखा हो, कहीं भी भींग जाता है तो उसको तुरंत बदल दें और जैसे ही धूप निकलता है आप खिड़की खोल दें ताकि धूप की रोशनी में भी ये कुछ सूख सके। यहाँ पर आपको ऐसा टेम्परेचर मेंटेन करना चाहिए जो आपको खुद ठंडा ना लगे। आप खुद ये अनुभव कर सकते हैं कि ये अब इन्वायरमेंट ठीक है, इसमें मुर्गियाँ आराम से, अगर चारों तरफ फैली हुई है तो आपको पता चलेगा कि उसका टेम्परेचर मेंटेन्ड है। अगर एक साथ सब जमा होने लगता है, ये पता चलता है कि सबको टेम्परेचर कम है घर का और वो सारा हर एक तरह से ग्रुप में जमा होने से ये सिम्टम्स दिख जाता है कि मुर्गियों को ठंड लग रही है। यहाँ पे वेंटिलेशन भी ज़रूरी है। जो खिड़की में आप पर्दा घेरते हैं, पर्दा लगाते हैं, उसको हटाने की भी ज़रूरत है। दिन में प्रत्येक दिन कम से कम कुछ समय के लिए, आधा घंटा एक घंटा के लिए भी ज़रूरी आपको ये खिड़की का पर्दा हटाने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो ज़रूरी चीज़ है ये देखने की कि आप इसको जो खाना दे रहे हैं बिल्कुल साफ ड्राई फूड होना चाहिए, वो कंप्लीट राशन होना चाहिए। पानी जो देते हैं वो बिल्कुल ठंडा पानी नहीं दें, वो नॉर्मल जो हम लोग पीते हैं कुनकुना गर्म, हल्का सा सुस गर्म कहते हैं, वैसे पानी को दें ताकि मुर्गियों को ठंड से बचाया जा सके। यहाँ पर आप देखेंगे बैटल और कॉम्ब, यदि इसमें ठंड लगेगी, फ्रॉस्ट लगेगा, ड्राफ्ट हवा जब आएगी, सर्द हवा, तो इसके बैटल पे आपको लीसन्स दिखने लगेंगे, उसके इन्फ्लामेशन हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति से बचाने के लिए कॉम्ब और बैटल पे पेट्रोलियम जेली का इस्तेमाल किया जा सकता है ताकि मुर्गियों को उस तरह का घाव घोस ना हो, हो सके। इसके बाद ज़रूरी है कि देखिए आप इसके पैर में जो पैर इसका नेचुरली बना हुआ है वहाँ पे ब्लड जो है बॉडी से नीचे आता है और फिर नीचे से ऊपर जाता है, उस दरमियान ठंडा हो जाता है खून। लेकिन आप जो बेडिंग मटेरियल है इसको अच्छा रखेंगे, सूखा रखेंगे तो वो कंट्रोल रहेगा, उसको, उसके खून को ठंडा नहीं होने देगा।